हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम Raksha Bandhan के लिए स्पेशल मिठाई बनाने जा रहे हैं। देखिए कितना खूबसूरत और टेस्टी मिठाई है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए एक तिहाई कप पहले हम सूजी लेंगे कढ़ाई में और इसे हल्का सा भून लेंगे। यहाँ पे हम बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल करेंगे और इसे हल्का सा हम भून लेते हैं। इसी बीच यहाँ पे हम एक चम्मच घी डाल देंगे सूजी में। इससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आ जाएगा मिठाई में, हमारी मिठाई में। तो इन, इनको हम अच्छे से पहले मिलाकर भून लेते हैं। सूजी का कलर चेंज हमें नहीं करना है। सूजी हो चुका है, उसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में वापस हम आधा कप चीनी लेंगे। आधा कप चीनी में हम यहाँ पे एक कप पानी डालेंगे और इस चीनी घुलने तक इसे पहले पका लेते हैं। यहाँ पे हमें तार वाली चाशनी तैयार नहीं करना है, बस चीनी को घोलना है और हल्का सा इसे पकाना है एक दो मिनट के लिए। देखिए चीनी अच्छे से घुल चुका है, ये चाशनी भी हल्का चिपचिपा हो चुका है। तब इसमें हम एक कप नारियल का पाउडर डाल देंगे। ये एक कप नारियल का पाउडर है, सूखा नारियल का पाउडर। तो इसे हम अच्छे से पका लेंगे पहले। और इसी बीच इस यहाँ पे हम डालेंगे भुना हुआ सूजी और दोनों को साथ में अच्छे से मिलाकर हम थोड़ी देर पका लेंगे चाशनी में ही। देखिए इस तरह से डाल के हमें पका लेना है। सूजी जो है जितना भी एक्स्ट्रा पानी है इसमें वो सोख लेगा। थोड़ी देर पकाने के बाद यहाँ पे हम दो चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सभी सूजी और नारियल के पाउडर में। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा खाने वाला रंग डालेंगे। तो यहाँ पे मैं रेड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे डालकर अच्छे से मिला लेंगे और गैस को यहाँ पे हम बिल्कुल धीमा रखेंगे। अब मिठाई में बढ़िया सा स्वाद लाने के लिए यहाँ पर हम केवड़ा जल डालेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू और स्वाद दोनों आ जाएगा हमारी मिठाई में। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। गैस को हम बंद कर चुके हैं। अब इसे मिलाकर थोड़ा ठंडा कर लेते हैं और इसे प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो इसे अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
देखिए ये हल्का ठंडा हो चुका है। अब हाथों पर हाथों पर थोड़ा सा घी लगाकर हम इसे अच्छे से हाथों से मिला लेंगे, जिससे ये एक सा हो जाए। अब हम इससे मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ी सी मिठाई, थोड़ी सी हम मिश्रण हाथों में लेंगे और इस तरह से पहले इसे गोल करेंगे। आज इसे हम लंबाई का शेप देंगे, लंबाई में हम मिठाई बना रहे हैं। तो ये देखिए Nariyal roll बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही बढ़िया। अब इसे थोड़ा और बढ़िया लुक देने के लिए सूखा नारियल का पाउडर हम ऊपर से इसके ऊपर लपेट देंगे, इसके ऊपर कोट कर देंगे इस प्रकार। तो Raksha Bandhan के लिए स्पेशल मिठाई बनकर तैयार है Nariyal roll. ये देखिए, तो इस Raksha Bandhan आप ये मिठाई ज़रूर बनाइए अपने भाइयों के लिए और उन्हें खिलाइए, सभी को बहुत ही पसंद आएगा। ये मिठाई बहुत ही टेस्टी होता है और देखने में ये जितना खूबसूरत है, खाने में खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।